क्या आप भी Bihar Paramedical 2023 की तैयारी कर रहे हैं या फिर करना चाहते हैं? तो दोस्तों, ये वीडियो आप लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको Bihar Paramedical 2023 के syllabus से परिचित करवाऊंगा और यहाँ पे ये भी मैं पूरा डिटेल्स में बताऊंगा कि कौन-कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं और उन सब्जेक्ट्स के अंतर्गत कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपको पढ़ना है, और साथ में एक डेमो क्लासेस की वीडियो भी दूंगा, ठीक है। उसके बाद यदि आपको अच्छा लगे तो आप लोग हमारे इस कोर्स को परचेस कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए यहाँ पे मैं, अ, Bihar Paramedical 2023 का न्यू syllabus, न्यू पैटर्न जो है वो बताने जा रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम लोग देखेंगे साइंस के syllabus को, यानी साइंस में देखिए सबसे पहले जो है यहाँ पे Bihar Paramedical 2023 syllabus साइंस, तो यानी साइंस में सबसे पहले हम लोग फिजिक्स को कवर करेंगे, यानी फिजिक्स में कौन-कौन से टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं, यानी किन-किन टॉपिक से नंबर ऑफ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, सब बच्चे यहाँ पे ध्यान देंगे, ठीक है। तो देखिए सबसे जो पहला टॉपिक है वो है यूनिट एंड डायमेंशन। जी हाँ दोस्तों, यूनिट एंड डायमेंशन यानी मात्रक और विमाएं, इस टॉपिक से फिक्स है, क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है, है ना। इस बार जो है यानी 2022 की परीक्षा में डायमेंशन से क्वेश्चन भी था, ठीक है, डायमेंशन से क्वेश्चन भी था। उसके बाद नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है मोशन यानी गति, तो ये भी टॉपिक काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके बाद सर्कुलर मोशन यानी वृत्तीय गति, ये भी टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद वर्क पावर एनर्जी, जी हाँ दोस्तों, कार्य शक्ति और ऊर्जा, ये भी टॉपिक काफी मैं इंपॉर्टेंट कहूंगा क्योंकि इस टॉपिक से भी क्वेश्चन जो है पूछा जाता है, है ना, 2 से 3 बार पूछा गया है। तो चलिए इसके बाद जो है अगला टॉपिक है वो है ग्रेविटेशन यानी गुरुत्वाकर्षण, तो ये भी टॉपिक अपने आप में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। इसके बाद जो है थर्मोडायनेमिक्स, थर्मोडायनेमिक यानी उष्मा गतिकी, ये भी काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। चलिए इसके बाद जो है अगला जो टॉपिक है वो है ऑसिलेशन। जी हाँ, ऑसिलेशन यानी दोलन, तो देखिए इस टॉपिक से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ऑसिलेशन के अंतर्गत जो है आपको एसएचएम से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, यानी सिंपल हार्मोनिक मोशन यानी सरल आवर्त गति, ठीक है। तो यहाँ से भी जो है क्वेश्चन जो है देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद अगला जो टॉपिक है वो है wave motion and Doppler effect, है ना, यानी तरंग गति और डॉपलर प्रभाव, ये भी टॉपिक अपने आप में काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं इसको कहूंगा, ठीक है। इसके बाद जो है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स यानी स्थिर वैद्युतिकी, है ना, तो ये भी टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, ये भी टॉपिक जो है गाइस काफी इंपॉर्टेंट रहेगा इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, ठीक है। यहाँ पे हर एक टॉपिक को आप अच्छे से जो है, आ, समझ सकते हो, और उसके बाद अगर आप लोग को पेड कोर्स लेना है तो आप लोग ले सकते हो, अदरवाइज आप लोग खुद से भी पढ़ सकते हो। ये सभी चीज़ें जो है आपको बुक्स में भी मिल जाएंगी, है ना।
और मैं ये भी बताऊंगा कि कौन सी बुक लेनी है, किस पब्लिकेशन की बुक को आपको लेना है, ठीक है। इसके बाद जो है कैपेसिटर यानी संधारित्र, इससे भी रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके बाद इलेक्ट्रिक करंट यानी विद्युत धारा, ये भी टॉपिक अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक माना जाता है। और इसके बाद अगला जो टॉपिक है ये है magnetic effect of electric current and magnetism यानी विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव, ये भी टॉपिक, ये भी टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट कहूँगा दोस्तों। इसके बाद रे ऑप्टिक्स यानी रे ऑप्टिक्स के अंतर्गत जो है किरण प्रकाशिकी, ये भी टॉपिक पढ़ना है। उसके बाद जो है लास्ट में मिसलेनियस डाल सकते हो, जो भी टॉपिक बच जा रहे हैं उन सभी टॉपिक्स के जो है हम लोग क्वेश्चन आंसर को कर लेंगे। इसको मिसलेनियस में रख दो सर, इसको मिसलेनियस में रख दो, ठीक है। चलिए इसके बाद जो है अब हम लोग जानेंगे केमिस्ट्री के syllabus को कि केमिस्ट्री के अंतर्गत जो है क्या-क्या चीज़ें आपको पढ़नी है। अब दोस्तों बात करेंगे हम लोग केमिस्ट्री के उन सभी टॉपिक्स के बारे में जो टॉपिक हमें पढ़ना है, यानी जो टॉपिक आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो देखिए जो पहला टॉपिक है वो है गाइज यहाँ पे एटॉमिक स्ट्रक्चर। जी हाँ, एटॉमिक स्ट्रक्चर एंड थ्योरी, यानी आपको यहाँ पे परमाणु संरचना और सिद्धांत, ये टॉपिक सबसे पहले पढ़ना है क्योंकि ये टॉपिक केमिस्ट्री का बैकबोन टॉपिक माना जाता है। इसके बाद केमिकल बॉन्डिंग, यानी इससे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, यानी रासायनिक बंधन, ठीक है। तो ये भी टॉपिक जो है अपने आप में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। इसके बाद रेडियो एक्टिविटी यानी रेडियो धर्मिता, ये भी टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके बाद इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, जी हाँ इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री यानी विद्युत रसायन, ये भी टॉपिक आपको पढ़ना है। इसके बाद ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन, ऑक्सीकरण तथा अपचयन, ये भी, ये भी टॉपिक मैं कहूँगा काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा आपके Bihar Paramedical 2023 की परीक्षा में। इसके बाद इक्विलिब्रियम, जी हाँ इस, इससे तो क्वेश्चन फिक्स है गाइज, इस टॉपिक से क्वेश्चन फिक्स है, यानी साम्यावस्था से रिलेटेड जो है क्वेश्चन पूछता ही है, यानी इस टॉपिक से आपके Bihar Paramedical की परीक्षा में क्वेश्चन आना ही आना है, फिक्स है। इसके बाद सॉल्यूशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन लॉ यानी विलयन तथा वितरण नियम, ठीक है। इसके बाद कोलाइडल स्टेट एंड कैटलिस्ट यानी कोलाइड अवस्था उत्प्रेरण, ये भी टॉपिक इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके बाद यहाँ पे देखिए, इसके बाद यहाँ पर भी जो है थर्मोकेमिस्ट्री और थर्मोडायनेमिक्स ये भी पढ़ना है, यानी उष्मा रसायन एंड उष्मागतिकी, ये टॉपिक ही बेसिकली जो है फिजिक्स में भी पढ़ना होता है, तो यहाँ पर भी आपको पढ़ना होगा, ठीक है गाइज, यहाँ पर भी ये टॉपिक आपको पढ़ना है, ठीक है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके बाद periodic table and periodic properties यानी आवर्त सारणी और आवर्त गुण, ये भी टॉपिक पढ़ना ही पड़ेगा। अब देखिए इसके बाद अगला टॉपिक है हाइड्रोजन इट्स कंपाउंड यानी हाइड्रोजन तथा उनके यौगिक। इसके बाद D block elements on transitions element यानी डी ब्लॉक के तत्व और संक्रमण तत्व, ठीक है। तो देखिए दोस्तों syllabus कोई ज़्यादा नहीं है, syllabus ज़्यादा नहीं है, अभी भी आपके पास देखा जाए तो कम से कम तीन से चार मंथ्स है, तीन से चार मंथ है आपके पास, ठीक है। तो अगर आप हमारे पेड कोर्स के थ्रू अपनी तैयारी करते हो तो यहाँ पे आपको एकदम सही गाइडेंस मिलेगा, हर एक सब्जेक्ट के अलग-अलग टीचर मिलेंगे, ठीक है। और ये कोर्सेज आप कैसे परचेस कर सकते हो ये भी मैं आपको अंत में जरूर बताऊंगा, ठीक है। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना क्योंकि बहुत ज़्यादा जो है आपको बेनिफिट मिलने वाला है।
इसके बाद देखिए बायोलॉजी के उन सभी टॉपिक्स की बात करेंगे जो टॉपिक्स आपको पढ़ना है। तो देखिए सबसे पहले जो है इंट्रोडक्शन ऑफ बायोलॉजी, सेल्स पढ़ना है, इसके बाद सेल डिवीजन पढ़ना है, डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ना है, रेस्पिरेटरी सिस्टम पढ़ना है, है ना। तो ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाते हैं। इसके बाद सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ना है, एक्सक्रेटरी सिस्टम पढ़ना है, स्केलेटल सिस्टम पढ़ना है, नर्वस सिस्टम पढ़ना है, रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ना है, है ना। उसके बाद जेनेटिक्स यानी अनुवांशिकी, इसके बाद इवोल्यूशन, इकोलॉजी, है ना। उसके बाद प्लांट ग्रुप के बारे में भी पढ़ना है, टिश्यू के बारे में पढ़ना है, क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स, है ना। इसके बाद biotechnology, disease, environment and pollutions, उसके बाद विटामिन, ग्लैंड्स एंड मिसलेनियस, ठीक है। तो ये सभी के सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाती हैं आपकी बायोलॉजी के सेक्शन में, ठीक है। तो ये अगर आप टॉपिक इतना पढ़ लेते हो तो बायोलॉजी से जो भी आठ से नौ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आप सभी क्वेश्चन को इजीली हल करके आ सकते हो। अब बात करेंगे हम लोग इंग्लिश में, ठीक है। तो देखिए इंग्लिश को जो है बेसिकली दो सेक्शन में डिवाइड किया गया है, दो सेक्शन में डिवाइड किया गया है। सेक्शन ए में जो है देखिए पास्ट ऑफ स्पीच से क्वेश्चन फिक्स है, आता ही आता है, ठीक है। पास्ट ऑफ स्पीच से क्वेश्चन फिक्स है, आना ही आना है। और पास्ट ऑफ स्पीच कितने प्रकार के होते हैं ये भी पूछा गया था, ये भी पूछा गया था, तो ये आठ प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो अब इस पास्ट ऑफ स्पीच में आपको noun, pronoun, verb, adverb, adjective, prepositions, conjunction and interrogative, ये आठ पढ़ने होते हैं, ठीक है। इसके बाद जब ये पास्ट ऑफ स्पीच खत्म हो जाता है तो आपको टेंस पढ़ाया जाएगा, वॉइस, नरेशन, सिंटैक्स। यदि आप इतना पढ़ लेते हो that will be sufficient for your examination in English, ठीक है। तो इंग्लिश सेक्शन में ये जो है <coughs> सफिशियंट रहेगा। इसके बाद जो है कॉमन एरर से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अगर ये पढ़ लेते हो आप इतना टॉपिक पास्ट ऑफ स्पीच, है ना, टेंस, वॉइस, नरेशन, सिंटैक्स, तो ये सबसे जो भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो कॉमन एरर के थ्रू पूछे जाएंगे, ठीक है। उसके बाद फिल इन द ब्लैंक से भी मतलब क्वेश्चंस को क्रिएट कर दिया जाता है, ठीक है। उसके बाद direct question based on English grammar, ठीक है। चलिए तो इतना हो गया। अब देखिए सेक्शन बी में आपको वोकैबुलरी से भी क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं। वोकैबुलरी जिसमें सिनोनिम्स आता है, एंटोनिम्स आता है, इडियम फ्रेजेस आते हैं, spelling error, correctly spelled, incorrectly spelled word, ठीक है। तो ये सभी सभी जो है क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे हिंदी के syllabus के बारे में कि हिंदी में क्या-क्या पढ़ना है आपको। तो देखिए हिंदी में वर्णमाला, वर्तनी शुद्धि, संधि, उपसर्ग प्रत्यय, तत्सम तद्भव, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, कारक, लिंग, वचन, अव्यय, निपात, उसके बाद पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, मुहावरे, है ना। और उसके बाद जो है अलंकार, रस हो गया, हिंदी साहित्य हो गया। तो ये सभी के सभी आपके हिंदी के syllabus हो जाते हैं, ठीक है, जो आपको पढ़ना है। इसके बाद अब जो है मैथमेटिक्स के अंतर्गत जो है कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं आपको। तो देखिए मैथमेटिक्स के अंतर्गत जो है नंबर सिस्टम पढ़ना है, सर्ड्स इंडिसेस पढ़ना है, स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट पढ़ना है, क्यूब एंड क्यूब रूट पढ़ना है, एवरेज है, एज रिलेटेड क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, यानी आयु से संबंधित प्रश्नों भी जो है आपके परीक्षा में पूछा जाता है। उसके बाद परसेंटेज से तो क्वेश्चन फिक्स है, आना ही आना है। प्रॉफिट एंड लॉस यानी लाभ और हानि से भी क्वेश्चन फिक्स है। टाइम एंड वर्क यानी समय और काम, एस आई सी आई है ना, यानी सिंपल इंटरेस्ट साधारण ब्याज, सी आई यानी कंपाउंड इंटरेस्ट चक्रवृद्धि ब्याज, ठीक है। इसके बाद जो है आपको यहाँ पे मेंसुरेशन यानी क्षेत्रमिति से भी क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। इसके बाद अलजेब्रा है, सरलीकरण है यानी सिंप्लीफिकेशन है, मिश्रित यानी मिसलेनियस। अब जो भी टॉपिक्स बच जा रहे हैं उसको हम लोग मिसलेनियस के अंतर्गत जानेंगे, ठीक है। अब बात करेंगे हम लोग जीके के टॉपिक्स के बारे में, ठीक है। तो जीके में देखिए हिस्ट्री में आपको प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत और आधुनिक भारत, इन तीनों के बारे में पढ़ना है और आपको पढ़ाया भी जाएगा, ठीक है। और उसके बाद ज्योग्राफी की बात करें यानी भूगोल की बात करें तो देखिए इसमें सौरमंडल के बारे में पढ़ना है, महाद्वीप के बारे में पढ़ना है, वायुमंडल, नदियाँ, झील, राजधानी, मुद्रा, जल प्रपात, भारत की कृषि, भारत की मिट्टी, ठीक है, उद्योग, परियोजनाएँ, राष्ट्रीय उद्यान एंड अभ्यारण्य, ठीक है। तो ये टॉपिक अगर आप भूगोल में पढ़ लेते हो तो ये सफिशियंट रहेगा। उसके बाद पॉलिटिकल साइंस में यानी राजनीतिक विज्ञान में राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, संघीय विधायक संसद, राज्यसभा, लोकसभा, है ना। इसके बाद महान्यायवादी, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षण, राज्य सरकार, राज्यपाल, राज्य मंत्रिपरिषद, मुख्यमंत्री, राज्य विधानमंडल, संविधान, ठीक है। <coughs> तो ये सभी टॉपिक्स आपको पॉलिटिकल साइंस में पढ़ने हैं। इसके बाद इकोनॉमिक्स के अंतर्गत क्या-क्या टॉपिक्स पढ़नी है, पंचवर्षीय योजनाएं से संबंधित क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, प्रमुख वित्तीय संस्थाएं, कृषि उद्योग, है ना, ये जो है अगर आप पढ़ लेते हो इकोनॉमिक्स में इतना, then आप लोगों के लिए सफिशियंट रहेगा, ठीक है। इसके बाद मिसलेनियस में जो है काफ़ी टॉपिक्स आ जाते हैं, जैसे खेलकूद आ गया, पुरस्कार आ गया, है ना, तो ये काफ़ी टॉपिक्स आ जाते हैं, ठीक है। तो अब देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको syllabus के बारे में पता चल गया। अब यहाँ पे मैं फिजिक्स का एक टॉपिक स्टार्ट करता हूँ, वो आपको पढ़ा देता हूँ एज ए डेमो के रूप में, ठीक है। एज ए डेमो के रूप में जो है मैं फिजिक्स का एक टॉपिक लेता हूँ डायमेंशन, क्योंकि डायमेंशन से क्वेश्चन इस बार आया था, इसीलिए ये टॉपिक भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, यानी डायमेंशन यानी विमा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को। तो चलिए स्टूडेंट एक टॉपिक हम लोग पढ़ लेते हैं, डायमेंशन यानी विमा। इस टॉपिक से जो है क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं, पिछले बार ही एक क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो देखो है तो ये टॉपिक का नाम डायमेंशन यानी विमा, और इस टॉपिक की मदद से मैं आपको यूनिट निकालना भी सिखाऊँगा। यानी बहुत सी भौतिक राशियाँ होती है, जैसे कार्य हो गया यानी वर्क हो गया, शक्ति हो गया यानी पावर हो गया, फोर्स हो गया यानी बल हो गया, है ना। उसके बाद जो है आपका संवेग हो गया यानी मोमेंटम हो गया। तो हर एक भौतिक राशि का अपना अलग-अलग एसआई यूनिट होता है और अपना अलग-अलग डायमेंशन यानी विमा होता है, ठीक है। तो हम यूनिट निकालना भी सीखेंगे और डायमेंशन निकालना भी सीखेंगे, तो ध्यान से आपको देखना है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं बता दूँ आपको कि सात महत्वपूर्ण भौतिक राशियाँ होती है, यानी सात बेसिक फिजिकल क्वांटिटीज होती हैं जिनका अपना एसआई यूनिट होता है और अपना डायमेंशन यानी विमा होता है। तो कौन सी हैं वो सातों राशियाँ, आइए जान लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले जो है आपको यहाँ पे मैं लिखवा देता हूँ। तो सबसे पहले लंबाई यानी जिसको लेंथ कहते हैं, ठीक है सर, लंबाई यानी लेंथ।
लेंथ है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है अगर मैं पूछूँ लेंथ का यानी लंबाई का यूनिट क्या होता है, तो क्या बोलोगे, बोलो यूनिट क्या होता है। देखिए एक तरफ जो है आप एक काम कीजिए, एक तरफ जो है यूनिट लिखिए, एक तरफ ऊपर यूनिट लिख दीजिए ताकि पता चल जाएगा, और एक तरफ जो है यहाँ पे आप संकेत लिख दीजिए यानी सिंबल लिख दीजिए, ठीक है। एक तरफ यूनिट हो गया, एक तरफ सिंबल हो गया, एक तरफ डायमेंशन यानी बीमा हो जाएगा, ठीक है, यानी उसका बीमा क्या होगा ये लिख देना है, ठीक है। तो चलिए अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अब यहाँ पे आपको ध्यान ये देना है, ठीक है, यहाँ पे ध्यान क्या देना है बच्चों, तो देखिए अब जैसे लेंथ है यानी लंबाई है, तो लंबाई का यूनिट क्या होता है, क्या बोलोगे, मीटर होता है, तो M E T E R metre होता है ना। चलिए सिंबल क्या होता है, सिंबल यानी इसको किस चीज़ से रिप्रेजेंट करते हैं, इसको स्मॉल एम से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। चलिए अब इसका डायमेंशन जो होगा यानी विमा होगा वो क्या होगा, तो वो एल होगा, याद रखना क्या होगा, एल होगा, एल। तो लंबाई यानी लेंथ, और लेंथ का क्या होता है, एल होता है, ठीक है। ठीक इसी प्रकार, ठीक इसी प्रकार देखो यहाँ पे अब जो अगली भौतिक राशि है वो है, देखो अगली जो भौतिक राशि है वो यहाँ पे आ जाएगी द्रव्यमान, ठीक है। द्रव्यमान बिल्कुल बेसिक से समझेंगे, हर एक पॉइंट्स को समझेंगे, ठीक है सर। द्रव्यमान यानी मास जिसको कहते हैं, क्या कहते हैं, मास, ठीक है जी हाँ, मास। <coughs> तो अब यदि मैं आपसे पूछूं कि मास का, यहाँ पे मुझे ये बता दो मास, मास का जो यूनिट होता है वो क्या होता है, तो आप लोग बोलोगे ना सर किलोग्राम होता है। द्रव्यमान यानी मास का जो यूनिट होता है वो क्या होता है, किलोग्राम होता है। क्या होता है सर, किलोग्राम होता है, किलोग्राम होता है, ठीक है। और इसका जो सिंबल होगा वो क्या होगा, केजी होगा। अब इसका जो डायमेंशन होगा, देखो लंबाई का यानी लेंथ का क्या होता था, एल होता था। इसी प्रकार मास का क्या हो जाएगा, एम हो जाएगा, ठीक है। हाँ, डायमेंशन यानी वीमा, इसका क्या हो जाएगा, एम हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब आपको <coughs> अच्छे से देख लेना है, रट लेना है, क्योंकि इन्हीं की मदद से दोस्तों, इन्हीं की मदद से जो है जितनी भी भौतिक राशियां हैं, जितनी भी भौतिक राशियां हैं सबका हम लोग डायमेंशन निकाल पाएंगे, ठीक है। इसके बाद तीसरा जो भौतिक राशि है, इसके बाद देखिए तीसरा जो भौतिक राशि है, देखिए मेरे पास एक चैट लिस्ट है, मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूँ, ठीक है। मेरे पास एक इसका चैट लिस्ट है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ, फिलहाल एक और लिखवा देता हूँ, ठीक है। तो लंबाई हो गया यहाँ पे, ठीक है, लंबाई यानी लेंथ, द्रव्यमान हो गया यानी मास हो गया। इसके बाद समय, समय यानी टाइम, आप सभी जानते हो समय यानी इसको टाइम कहते हैं इंग्लिश में। और इसका जो यूनिट होता है वो क्या होता है दोस्तों, इसका यूनिट क्या हो जाएगा बताओ, यूनिट क्या हो जाएगा, तो पढ़े होंगे आप लोग, यूनिट क्या होता है, सेकंड होता है, सेकंड, ठीक है। इसका यूनिट क्या हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा सर, ठीक है सर, स्पेलिंग अच्छे से लिख लीजिएगा, सेकंड हो जाएगा, ठीक है, ओके। और सिंबल की बात करें तो सिंबल क्या होता है, सिंबल जल्दी से मुझे बता देंगे सभी बच्चे, मैं कमेंट भी सबके देख रहा हूँ, स्मॉल एस होता है, ठीक है। और डायमेंशन की बात करें तो टाइम का क्या हो जाएगा, टी हो जाएगा, टी हो जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे मैंने तीन लिखवा दिया। अब इसका चैट लिस्ट जो है वो मैं आपको डायरेक्ट दिखा देता हूँ, जिससे आपको इजीली तरीके से जो है पता चल जाए। देखिए यहाँ पे ध्यान से देखना है, जैसे अभी मैंने बताया था लंबाई यानी लेंथ का क्या होता है, मात्रक मीटर होता है, संकेत स्मॉल एम होता है, डायमेंशन यानी एल होता है, ठीक है। द्रव्यमान का मैं बात करूँगा तो द्रव्यमान यानी जिसको मास कहते हैं सर, मास का मात्रक क्या होता है, यूनिट क्या होता है, किलोग्राम होता है। संकेत की बात करेंगे तो ये केजी हो जाएगा और इसका जो डायमेंशन होगा, विमा होगा द्रव्यमान का, वो क्या होगा, एम होगा, ठीक है। इसी प्रकार समय, समय यानी जिसको टाइम कहते हैं, समय यानी टाइम, तो टाइम का यूनिट क्या होता है, सेकंड होता है और संकेत क्या होगा, स्मॉल एस से रिप्रेजेंट करते हैं और डायमेंशन क्या हो जाएगा इसका, टी हो जाएगा, ठीक है। तो ये तीन तो हो गया। इसके बाद चौथा जो है तापमान। देखिए तापमान यानी टेम्परेचर जिसको कहते हैं, ठीक है, टेम्परेचर। तो इसका जो एसआई यूनिट होता है वो क्या होता है, देखिए तापमान के तो मात्रक बहुत से हैं, तापमान के मात्रक यानी यूनिट्स तो बहुत से हैं, जैसे डिग्री सेल्सियस हो गया, डिग्री फ़ारेनहाइट हो गया, र्यूमर हो गया, केल्विन भी हो गया, लेकिन इसका एक ऐसा यूनिट कोई एक ही होता है। तो ऐसा यूनिट कौन सा है, केल्विन है, ठीक है, केल्विन है। तो इसका संकेत क्या होता है केल्विन का, स्मॉल के होता है, लेकिन डायमेंशन की बात करेगा तो वो कैपिटल के हो जाएगा, ठीक है, डायमेंशन जो है ये कैपिटल के रहेगा। चलिए अब इसके बाद देखिएगा यहाँ पे धारा है यानी जिसको करंट कहते हैं, ठीक है, और इसका ऐसा यूनिट क्या हो जाएगा दोस्तों, तो इसका ऐसा यूनिट आपका एम्पियर हो जाएगा और इसका जो सिंबल होता है वो क्या होता है, ए होता है, और डायमेंशन भी क्या रहेगा, ए रहेगा। याद रखना ये सभी की सभी चीजें आपको बाद में जरूरत देंगे, ठीक है, ये सब की सब चीजें जो है इसका सबका यूज होगा, सब मैं पूछूँगा आपसे। ये जितना भी मैं सात भौतिक राशियाँ बता रहा हूँ यानी सात बेसिक फिजिकल क्वांटिटीज जो मैं बता रहा हूँ, अभी तक मैंने पाँच बता दिया है, आगे मैं इन सभी का आपसे पूछूँगा डायमेंशन, ठीक है। इसके बाद जो है ज्योति तीव्रता यानी जिसको ल्यूमिनियस इंटेंसिटी कहते हैं, तो इसका ऐसा यूनिट क्या होता है, कैंडेला होता है, ठीक है, क्या होता है, कैंडेला होता है। सिंबल की बात करें तो सी डी होता है और इसका जो डायमेंशन होगा गाइज वो क्या होगा, डायमेंशन की मैं बात करूँगा तो डायमेंशन जो है ये क्या हो जाएगा, सी रहेगा, ठीक है, सी रहेगा, ठीक है, याद रखना है। चलिए अब इसके बाद जो है पदार्थ की मात्रा यानी अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, तो इसका जो यहाँ पे यूनिट होता है वो क्या होता है, मोल होता है, और सिंबल की बात करें तो स्मॉल एम ओ एल होगा, ठीक है, और डायमेंशन की बात करें तो एक कैपिटल एन हो जाएगा, ठीक है, कैपिटल एन हो जाएगा, सबको दिख रहा होगा, है ना बच्चों। चलिए तो ये ध्यान देना है। अब आइए कुछ और भी बेसिक पॉइंट्स हैं उन्हें जान लेते हैं, उसके बाद जो है जितनी भी भौतिक राशियाँ हैं सबका हम डायमेंशन निकालना सीखेंगे, ठीक है। तो आपको जो है स्क्रीन पे देखना है, ध्यान से देखना है। तो चलिए यहाँ पे मैं कुछ और भी दो तीन बेसिक पॉइंट है उससे मैं बता देता हूँ, उसके बाद हम लोग सीखेंगे। चलिए अब यहाँ पे जो है आपको एक पॉइंट ये लिखना है। सर पॉइंट क्या है, पॉइंट पहले लिख लो, ठीक है, पॉइंट पहले लिख लो। यहाँ पे देखिए यहाँ पे एक होता है, अगर संपूरक मात्रक के बारे में कोई पूछे, ठीक है, संपूरक मात्रक के बारे में अगर आपसे कोई संपूरक मात्रक के बारे में पूछता है यानी सप्लीमेंट्री यूनिट के बारे में, संपूरक मात्रक यानी सप्लीमेंट्री यूनिट, सप्लीमेंट्री, तो सप्लीमेंट्री यूनिट जो होता है वो क्या होता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो देखिए सप्लीमेंट्री यूनिट जो है यहाँ पे बेसिकली दो तरह का होता है, दो प्रकार का होता है। पहला जो है <coughs> वो समतल कोण होता है, समतल कोण, समतल कोण यानी प्लेन एंगल, प्लेन एंगल, ठीक है, प्लेन एंगल, तो प्लेन एंगल, ठीक है, समतल कोण यानी जिसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, प्लेन एंगल बोलेंगे, ठीक है, प्लेन एंगल। तो अगर आपसे कोई पूछे कि बच्चों बताओ इसका जो मात्रक होता है वो क्या होता है, तो मात्रक यानी जो इसका यूनिट होगा वो क्या होगा, वो रेडियन होता है, रेडियन क्या होता है, रेडियन होता है, रेडियन, ठीक है। तो एक तो ये हो गया, और एक दूसरा जो होता है वो होता है ठोस कोण। क्या होता है, ठोस कोण होता है, ठोस कोण होता है, यानी इसको हम लोग क्या पढ़ते हैं सर, एक होता है ठोस कोण, यानी इसको हम लोग क्या कहेंगे, इसको हम लोग सॉलिड एंगल कहते हैं, सॉलिड एंगल, ठीक है, सॉलिड एंगल कहेंगे। तो इसका जो होता है वो क्या होता है, स्टेरेडियन होता है। इसका जो यूनिट होता है वो क्या होता है, स्टेरेडियन, स्टेरेडियन होता है, ठीक है। चलिए इतना लिख लिए। तो आपको बता दें, नोट में लिख लीजिएगा, कोण का कोई भी डायमेंशन नहीं होता। देखिए इसका यूनिट तो जान लिए, लेकिन अगर मैं इसके डायमेंशन की बात करूं तो इसका कोई डायमेंशन नहीं होता। तो ऊपर लिख सकते हैं कि कोण का कोई डायमेंशन नहीं होता, नोट में लिख लीजिए। अगर आपको नोट में एक दो पॉइंट लिखना हो तो गाइज यहाँ पे लिख लीजिएगा, नोट में आप एक दो पॉइंट लिख लीजिएगा कि एंगल का यानी कोण का कोई डायमेंशन नहीं होता, कोण का कोई विमा या डायमेंशन नहीं होता, ठीक है, विमा नहीं होता, ठीक है। तो इतना नोट में लिख लिए हो तो मुझे जल्दी से बता दो, मुझे जल्दी से बता दीजिए इतना नोट में लिख लिए हो। यानी अभी तक हमने क्या पढ़ा, मैंने आपको सात बेसिक फिजिकल क्वांटिटीज बताई, यानी सात महत्वपूर्ण भौतिक राशियां बताई। उसके बाद मैंने आपको यहाँ पे संपूरक मात्रक यानी सप्लीमेंट्री यूनिट के बारे में मैंने बताया कि ये दो होते हैं, एक समतल कोण होता है, एक ठोस कोण होता है। समतल कोण की बात करें यानी प्लेन एंगल, इसका यूनिट होता है रेडियन, ठीक है, और इसका डायमेंशन कोई पूछेगा तो इसका कोई डायमेंशन नहीं होता, ये डायमेंशन लेस होता है। उसके बाद मैंने बताया ठोस कोण यानी सॉलिड एंगल, तो इसका जो यूनिट होता है वो क्या होता है, स्टेरेडियन होता है। क्या होता है, स्टेरेडियन होता है, और डायमेंशन इसका भी नहीं होता, ठीक है। तो वही नोट में मैं लिखवाया हूँ, नोट में क्या लिखवाया हूँ कि कोण का कोई बीमा नहीं होता, ठीक है। इतना लिख लिए हो। अब इतना अगर लिख लिए हो ना तो आप लोग इसको, इसके नीचे एक और पॉइंट लिख लीजिए, इसके नीचे सर एक और पॉइंट लिख लेना है। उसके बाद देखो आप खुद बना पाओगे, जितनी भी भौतिक राशियां हैं ना सबका डायमेंशन आप खुद निकाल पाओगे। नोट में लिख लेना है। नोट में क्या लिखना है सर, नोट में लिखना है अगर लंबाई हो, ठीक है, या चौड़ाई हो, ऊंचाई हो, है ना, लंबाई हो, चौड़ाई हो, ऊंचाई हो यानी लेंथ हो, ब्रेथ हो, हाइट हो, दूरी हो यानी डिस्टेंस हो, विस्थापन हो यानी डिस्प्लेसमेंट हो, है ना, त्रिज्या हो, इन सभी भौतिक राशियों का जो विमा होता है वो क्या होता है? तो लंबाई हो गया, चौड़ाई हो गया, ऊंचाई हो गया, दूरी हो गया, विस्थापन हो गया, ठीक है। तो लिख लेना है इन सभी भौतिक राशियों का डायमेंशन क्या होता है? एल होता है। इन सभी, इन सभी भौतिक राशि, इन सभी भौतिक राशियों का डायमेंशन क्या होता है? इन सभी भौतिक राशियों का जो विमा होता है वो क्या होता है? एल होता है। विमा एल होता है। लिख लिए हो? तो इन सभी भौतिक राशियों का जो डायमेंशन होता है यानी विमा होता है एल होता है। अगर लिख लिए हो तो एक बार जल्दी से यस बोल दीजिए मुझे। <coughs> देखिए यहाँ पे मैं क्या क्या आपको बताया। यहाँ पे मैंने पहले सात बेसिक फिजिकल क्वांटिटीज यानी सात महत्वपूर्ण भौतिक राशियों के बारे में बताया। कौन सी वो राशि हैं बच्चों? तो लंबाई था, द्रव्यमान था, समय था सर, तापमान था, धारा था, ज्योति तीव्रता था, उसके बाद पदार्थ की मात्रा थी। सबका ऐसा यूनिट बताया मैंने, सिंबल बताया और डायमेंशन बताया। उसके बाद मैंने आपको संपूरक मात्रक यानी सप्लीमेंट्री यूनिट के बारे में बताया कि ये दो होते हैं, एक होता है समतल और दूसरा होता है ठोस। तो समतल का जो ऐसा यूनिट होता है वो रेडियन होता है और ठोस कोण का जो ऐसा यूनिट होता है वो स्टेरेडियन होता है, ठीक है। इसके बाद मैंने नोट में लिखवाया कि सर जो कोण होता है ना, इसका कोई डायमेंशन नहीं होता, कोई विमा नहीं होता। फिर उसके बाद एक और मैंने नोट लिखवाया था कि लंबाई हो, चौड़ाई हो, ऊंचाई हो, दूरी हो, विस्थापन हो, त्रिज्या हो, यानी लेंथ हो, ब्रेथ हो, हाइट हो, डिस्टेंस हो, डिस्प्लेसमेंट हो, रेडियस हो, इन सभी फिजिकल क्वांटिटीज का जो विमा होता है वो क्या होता है? एल होता है, ठीक है सर। चलिए तो अब रेडी हो आप लोग। अब जितनी भी भौतिक राशियां हैं सबका हम डायमेंशन निकालना सीखेंगे, ठीक है। तो एक बार जल्दी से मुझे बता दीजिए, रेडी हो आप लोग? चलिए अगर रेडी हो तो चलिए, पहला जो है आ चुका है आपकी स्क्रीन पे, क्षेत्रफल है, ठीक है। क्षेत्रफल है यानी जिसको एरिया कहते हैं हम, क्या कहते हैं? एरिया कहते हैं, ठीक है सर, एरिया कहते हैं। चलिए क्या कहते हैं हम लोग? एरिया कहते हैं। तो देखिए सूत्र मालूम होना चाहिए आपको, जितनी भी भौतिक राशियां हैं ना सबका सूत्र मालूम है तो आप इजीली डायमेंशन और यूनिट निकाल सकते हो। तो क्षेत्रफल है, सूत्र क्या होता है? लंबाई गुने चौड़ाई होता है। क्या होता है सर? सूत्र क्या होता है? लंबाई गुने चौड़ाई होता है। देखो यहाँ पे मैं लिखता हूँ लंबाई गुने चौड़ाई होता है, यानी लेंथ इंटू ब्रेथ कर लो, ठीक है। तो अब देखो लंबाई का क्या होता है डायमेंशन, अभी मैंने बताया था नोट में, देखो नोट में मैंने लिखवाया था ना यहाँ पे, लंबाई हो, चौड़ाई हो, ऊंचाई हो, दूरी हो, विस्थापन हो, त्रिज्या, उन सभी भौतिक राशियों का डायमेंशन एल होता है। तो यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे लंबाई का भी एल हो जाएगा, गुने में चौड़ाई का, चौड़ाई का भी क्या हो जाएगा, एल हो जाएगा। तो एल गुने एल कितना हो जाएगा, एल स्क्वायर हो जाएगा।
समझ में आ रहा है ना? दोनों तरफ ब्रैकेट लगा देना है, ब्रैकेट रिप्रेजेंट करता है कि ये चीज़ अंडर डायमेंशन है, ठीक है। अब यूनिट की बात करेंगे तो देखो लंबाई का यूनिट क्या होता है, बोलोगे ना, मीटर होता है, ठीक है, गुने में चौड़ाई का भी क्या होगा, तो देखो लंबाई हो गया, चौड़ाई हो गया, ऊंचाई हो गया, दूरी हो गया, विस्थापन हो गया, त्रिज्या हो गया, सबका यूनिट भी मीटर होगा। जब डायमेंशन अगर एल हो रहा है, लंबाई का, चौड़ाई का, ऊंचाई का, दूरी का, विस्थापन का, त्रिज्या का, तो जो यूनिट होगा वो भी मीटर में ही होगा सबका। तो लंबाई का भी मीटर हो गया, गुने चौड़ाई का भी मीटर हो जाएगा, तो मीटर गुने मीटर क्या हो जाएगा, मीटर स्क्वायर हो जाएगा। तो चलो एक तरफ जो आपको डायमेंशन मिल गया, एक तरफ जो है इसका यूनिट मिल गया, ठीक है। चलिए अब दूसरी यहाँ पे जो राशि है वो है आयतन, ठीक है, आयतन यानी वॉल्यूम। तो जल्दी से बताओ इसका क्या होगा डायमेंशन, बिल्कुल फास्ट बताएंगे सभी बच्चे, बिल्कुल फास्ट बताएंगे क्या होगा। तो देखो आयतन बराबर होता है लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई, यानी लेंथ ब्रेथ इंटू हाइट, ठीक है, ये होता है, ठीक है। क्या होगा यहाँ पे, लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई, ठीक है। तो अब बताओ यहाँ पे लंबाई का मैं क्या बताया था डायमेंशन, एल होगा, फिर गुने में चौड़ाई का भी क्या होगा, एल होगा, गुने में ऊंचाई का क्या होगा, एल होगा। तो एल गुने एल गुने एल यानी एल क्यूब हो जाएगा, एल क्यूब हो जाएगा ना इसका डायमेंशन। यूनिट की बात करेंगे तो देखो यूनिट भी वही होगा, लंबाई का क्या होता है, मीटर होता है, ठीक है, फिर गुने में चौड़ाई का क्या होगा, इसका भी मीटर होगा, फिर गुने में ऊंचाई का भी क्या होगा, मीटर होगा। तो मीटर गुने मीटर गुने मीटर यानी मीटर क्यूब हो जाएगा, ठीक है सर। तो डायमेंशन एल क्यूब हो जाएगा, यूनिट क्या हो जाएगा, मीटर क्यूब हो जाएगा। सभी को समझ में आ रहा है? चलिए बहुत अच्छी बात है। ये डेमो वीडियो है, अगर आपको डेमो वीडियो अच्छा लगे तो ही आप कोर्स को परचेस कीजिएगा बच्चों। और यहाँ पे जो है लगभग चार सालों से क्लास चल रहा है, आप लोग रिजल्ट भी देख सकते हैं हमारे बच्चों का, बच्चे टॉप किए हैं, है ना। पटना का पीएमसीएच हो गया, एनएमसीएच हो गया, हर एक कॉलेज में, बिहार का ऐसा कोई ज़िला नहीं है जहाँ पे जिस कॉलेज में हमारे स्टूडेंट ना हो, ठीक है। तो बच्चों अगर आप भी सही डायरेक्शन में पढ़ते हो, मेहनत करते हो, तो कॉलेज मिलना निश्चित है, अच्छा रैंक भी आएगा आपका, पूरा गारंटी के साथ, ठीक है। चलिए इसके बाद अगली जो भौतिक राशि है वो है चाल यानी स्पीड। तो speed is equal to what, distance upon time होता है, ठीक है। यानी चाल बराबर दूरी बटा समय लिखते हो ना, चाल बराबर क्या लिखते हो, दूरी बट्टा में समय, ठीक है। तो दूरी जो होता है, दूरी यानी डिस्टेंस, इसका क्या होता है, अभी मैंने बताया था, लंबाई हो, चौड़ाई हो, ऊंचाई हो, दूरी हो, सबका क्या होता है। देखो तो यहाँ पे मैंने आपको बताया था, देखो <coughs> लंबाई हो, चौड़ाई हो, ऊंचाई हो, दूरी हो, सबका क्या हो जाएगा, सबका एल होता है। क्या होता है, एल होता है। तो यहाँ पे लिख सकते हो क्या होगा इसका, तो दूरी का क्या होता है, एल हो जाएगा, ठीक है, अपॉन में समय का क्या होता है, टी होता है। तो एल अपॉन टी इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, जैसे एल का एल हो जाएगा। अब यहाँ पे टी का पावर कुछ भी नहीं है तो वन है, इतना तो समझ रहे हो। अब ये टी का पावर वन ऊपर जाएगा एल के पास, तो ये टी का पावर माइनस वन हो जाता है। यदि कोई भी संख्या बट्टा में है और उसका पावर प्लस में है, ऊपर जाता है वो तो माइनस में हो जाता है, ये तो पढ़े होंगे आप लोग। तो एल अपॉन टी यानी एल इंटू टी का पावर माइनस वन हो जाएगा, ये डायमेंशन हो गया। यूनिट की बात करेंगे सर, यूनिट तो लंबाई यानी दूरी का यूनिट क्या होता है, मीटर होता है, अपॉन में समय का क्या होता है, सेकंड होता है। तो मीटर पर सेकंड इसको पढ़ेंगे। या यहाँ पे एस का पावर कुछ भी नहीं है तो वन है, ऊपर जाएगा, यानी इसको ऐसे भी लिख सकते हैं ना, मीटर एस का पावर वन ऊपर जाएगा तो एस का पावर माइनस वन हो जाएगा, या इसको मीटर पर सेकंड भी पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है सर। इसके बाद वेलोसिटी है, ये होता है विस्थापन बटा समय, यानी डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। क्या होता है सर, ये होता है विस्थापन बटा समय, यानी डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम होता है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम होता है। तो विस्थापन का क्या होता है, अभी जस्ट मैंने बताया था, लंबाई हो, चौड़ाई हो, ऊंचाई हो, दूरी हो, विस्थापन हो, त्रिज्या हो, सबका जो डायमेंशन होता है वो एल होता है। तो विस्थापन का क्या हो जाएगा, एल हो जाएगा सर, क्या हो जाएगा, एल हो जाएगा ना, अपॉन में समय का, समय का क्या हो जाएगा, टी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे टी का पावर कुछ भी नहीं है तो क्या होगा, वन होगा, ठीक है। तो अब देखो एल का एल लिख दो यहाँ पे, यहाँ पे भी टी का पावर वन है, ऊपर जाएगा तो टी का पावर क्या हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा, और दोनों तरफ ब्रैकेट लगा दो तो एल इंटू टी का पावर माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। यानी वेलोसिटी का भी वही होगा जो आपका चाल का जो था डायमेंशन, ठीक है। यूनिट की बात करेंगे तो विस्थापन का क्या होता है, वही मीटर ही होगा, अपॉन में समय का क्या होगा, तो सेकंड होगा, तो मीटर पर सेकंड इसको भी पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है सर। समझ में आ रहा है? चलिए बहुत अच्छी बात है। इसके बाद त्वरण, त्वरण है यानी जिसको हम लोग क्या कहते हैं, एक्सेलरेशन कहते हैं। तो ये ये होता है वेग बटा समय। क्या होता है, त्वरण बराबर वेग बटा समय, यानी what is acceleration, what is acceleration, तो change in velocity upon time that is called acceleration, यानी वेग में परिवर्तन के दर को ही क्या कहते हैं, त्वरण कहते हैं। तो देखो वेग का, वेग का भी आप लोगों ने निकाला था ना, देखो त्वरण बराबर क्या होता है, वेग बटा समय। बच्चों फॉर्मूला याद रहना चाहिए आपको, ठीक है। तो वेग क्या था, वेग क्या था, एल टी का पावर माइनस वन, ठीक है, और अपॉन में समय, समय क्या होता है, टी होता है इसका डायमेंशन, तो इसका पावर कुछ भी नहीं है तो वन है पहले से, ठीक है। तो एल टी का पावर माइनस वन इसको ज्यों का त्यों लिख दो, ठीक है। अब ये टी का पावर वन ऊपर जाएगा, ठीक है सर, यहाँ पे ये जो टी का पावर वन है, टी का पावर जो वन देख रहे हो ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, टी का पावर माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। तो एल लिख दो एक बार। अब देखो यहाँ पे टी है, यहाँ पे भी टी है, दो बार टी है, यानी बेस समान है तो एक बार टी लिखो, तो बेस समान होता है तो पावर क्या होता है, जुड़ जाता है, माइनस वन माइनस वन कितना हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा, और दोनों तरफ ब्रैकेट लगा दो, तो एल टी का पावर माइनस टू हो जाएगा इसका डायमेंशन, वीमा। यूनिट की बात करेंगे तो वेग का क्या होता था, मीटर पर सेकंड होता था, और फिर अपॉन में समय है, समय का भी क्या होगा, सेकंड होगा। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ये मीटर पर सेकंड स्क्वायर, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद जो है अगला है बल यानी फोर्स। तो ये क्या होता है, ये होता है द्रव्यमान गुने त्वरण होता है सर। बल बराबर क्या होता है, द्रव्यमान गुने त्वरण होता है, यानी मास इंटू एक्सेलरेशन होता है। क्या होता है, द्रव्यमान गुने त्वरण होता है ना, मास इंटू एक्सेलरेशन। तो द्रव्यमान का क्या होता है, डायमेंशन एम होता है। मैंने बताया था ना सात बेसिक फिजिकल क्वांटिटी यानी सात महत्वपूर्ण भौतिक राशियां। तो द्रव्यमान का एम हो जाएगा गुने में त्वरण का क्या हो जाएगा, एल टी का पावर माइनस टू हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, एम एल टी का पावर माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। दोनों तरफ ब्रैकेट लगा देना है। सर यूनिट की बात करें तो द्रव्यमान का क्या होता है, क्या बोलोगे, केजी होता है, गुड। गुने में त्वरण का क्या हो जाएगा, तो ये मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हो जाएगा, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो ये इसका यूनिट आ गया, ठीक है, हाँ जी। तो इसका जो है यूनिट भी आ गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। समझ में आ रहा है सबको? जी हाँ। तो ये जो है यहाँ पे यूनिट निकाल लिया और यहाँ पे जो है आपने क्या निकाल लिया, डायमेंशन निकाल लिया। चलिए इसी के इसी प्रकार जो है अगला है संवेग। संवेग यानी जिसको हम लोग बोलते हैं द्रव्यमान गुने वेग, यानी ये क्या है, मास इंटू वेलोसिटी। क्या बताओ नहीं बनेगा, द्रव्यमान का भी तो मैंने बताया था एम होता है, फिर गुने में वेग का भी अभी आप लोगों ने निकाला था एल टी का पावर माइनस वन होता है। अरे यार क्या तुम आदमी है,
बोले इतना मत खिलाओ।
बकलोल है क्या। चलिए अब इसके बाद देखेंगे यहाँ पे संवेग है यानी मोमेंटम है। ये क्या होता है, ये होता है द्रव्यमान गुने वेग होता है। क्या होता है, द्रव्यमान, द्रव्यमान गुने वेग होता है, ठीक है। तो मुझे ये बताओ द्रव्यमान का डायमेंशन क्या होता है, ये मैंने नहीं बताया है, बता दिया है ना। तो द्रव्यमान का क्या होता है, एम होता है, फिर गुने में वेग का क्या होता है, अभी जस्ट मैंने बताया था वेग का, चाल का, त्वरण का, सब बताया था ना। तो वेग का क्या हो जाएगा, एल टी का पावर माइनस वन हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, एम एल टी का पावर माइनस वन, ठीक है। चलिए बहुत अच्छी बात है। यूनिट की बात करेंगे तो द्रव्यमान का यूनिट क्या होता है, केजी होता है, फिर गुने में वेग का क्या हो जाएगा, मीटर पर सेकेंड हो जाएगा, तो केजी मीटर पर सेकेंड हो जाएगा, ठीक है। यूनिट और डायमेंशन ये हो जाएगा। अब मुझे ये बताओ इस प्रकार से जो है इसी तरह से काफ़ी भौतिक राशियाँ हैं, तो आप लोगों से बन जाएगा, मैं उम्मीद करता हूँ बन जाएगा। जैसे ये आवेग है तो ये होता है बल गुने समय होता है, तो बल का तो अभी मैंने निकाल के बता दिया था सर, बल का देखो तो बल का भी निकाले थे आप लोग, निकाले थे ना एम एल टी का पावर माइनस टू निकाले थे। तो ठीक इसी प्रकार बल की जगह जो है एम एल टी का पावर माइनस टू रख देना है, गुने में टी कर देना है। सॉल्व कर दो इतने को, एम एल टी का पावर माइनस टू हो जाएगा बल का और समय का टी हो जाएगा। यहाँ पे टी का पावर कुछ भी नहीं है तो वन होता है, तो एम करो एल करो, अब यहाँ पे भी टी है यहाँ पे भी टी है तो एक बार टी लिखो, और यहाँ पे माइनस टू है यहाँ पे कुछ नहीं है तो प्लस वन है, प्लस वन है ना, तो माइनस टू और प्लस वन कितना होता है, माइनस वन होता है। तो अब एक का भी एम एल टी का पावर माइनस वन हो जाएगा। यूनिट की बात करें तो बल का क्या होता है, न्यूटन होता है। देखो बल का न्यूटन भी ऐसा यूनिट होता है, ये आपको बता दें हम, ठीक है। और गुने में समय का क्या हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा, तो न्यूटन सेकंड सही जवाब हो जाएगा इसका यूनिट में, और डायमेंशन ये हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे लिख सकते हो, जैसे देखो बल का तो एक तो ये तो यूनिट हो ही गया, या फिर एक न्यूटन भी होता है जो आप सभी जानते हो, न्यूटन, ठीक है। चलिए तो चलिए दोस्तों ये था डेमो क्लास।
तो अब my dear student एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है उन सभी छात्रों के लिए जो Bihar Paramedical 2023 की तैयारी कर रहे हैं या फिर करना चाहते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोग बिल्कुल बेसिक तरीके से पढ़ना चाहते हो, ऑल सब्जेक्ट्स पढ़ना चाहते हो, हर एक वो टॉपिक पढ़ना चाहते हो जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, तो दोस्तों आप लोग हमारा न्यू बैच paramedical का ज्वाइन कर सकते हैं, यानी कर्तव्य कर्तव्य बैच पीएम पीएमएम के नाम से जो है ये न्यू बैच है। तो आप लोग जो है इस बैच को परचेस कर सकते हो और इस बैच का जो फ़ी है वो मात्र सिक्स फिफ्टी है, यानी छः सौ पचास है। तो आपको यहाँ पे वन टाइम जो है छः सौ पचास रुपये फ़ी पे करना होगा, उसके बाद जो है आप लोग इस कोर्स में एनरोल हो सकते। अब देखिए इस क्लासेस का जो फीचर्स है वो क्या-क्या मिलेगा। लाइव क्लासेस मिलेगा, रिकॉर्डेड वीडियो मिलेगा, assignment, daily practice set, weekly test, doubt classes, complete notes, और उसके बाद जो है आपको लास्ट फिफ्टीन ईयर्स का जो है पी वाई क्यू भी करवाया जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए दोस्तों इस कोर्स को कैसे आप परचेस कर सकते हो, इसके लिए कौन सी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना होगा तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो गाइज़ यहाँ पे जो है आपको हमारा app study with Ritesh install कर लेना होगा, ठीक है। हमारा एप्लीकेशन है, आपको बता देते हैं study with Ritesh application, study with Ritesh application ये कहाँ मिलेगा सर, तो ये आपको गूगल के प्ले स्टोर पे मिल जाएगा, ठीक है। Study with Ritesh, और जो इसका लोगो है वो होगा स्टडी विथ आरपी नाम से। देखो यहाँ पे लिखा भी हुआ है स्टडी विथ आरपी, ठीक है। तो लोगो जो है स्टडी विथ आरपी से होगा। और जब उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिएगा तो आपके सामने देखिए यहीं पे होम पे जो है ये कोर्स शो होगा, एक कोर्स शो होगा Bihar Paramedical 2023, ठीक है। ये कोर्स जो है आपके होम पेज पे ही शो होगा, Bihar Paramedical 2023 कर्तव्य बैच, ठीक है। तो इसी बैच पे क्लिक करना है, आप क्लिक कीजिएगा ना। अब देखिए जैसे यहाँ पे आप, आप अगर क्लिक करते हो, यानी इस इंटरफेस पे अगर क्लिक करते हो तो आपके सामने फिर कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, या इस तरह से नहीं करना है तो आप क्या कीजिएगा, ये जो पेड कोर्स का इंटरफेस दिख रहा है ना आप लोग को, पेड कोर्स का, इस पर क्लिक कीजिएगा। तो पेड कोर्स पे क्लिक करने के बाद जो है आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपको एक बैच, दो बैचेस होंगे, Bihar Paramedical 2023 और एक शो होगा यहाँ पे Bihar Paramedical 2023 कर्तव्य बैच, यानी paramedical कर्तव्य बैच 2023। तो आपको जो है व्यू डिटेल्स पे देख लेना है, ठीक है। और इसके बाद इसी बैच को परचेस कर सकते हो क्योंकि ये न्यू बैच है, ठीक है। और इसको परचेस कर लेने के बाद यानी जब इस पर क्लिक कीजिएगा आपको क्या करना है, आपको जो है व्यू डिटेल पे क्लिक करना है। तो जब आप व्यू डिटेल पे क्लिक करोगे तो फिर आपके सामने जो है कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और इसके बाद यहीं से जो है बाई नाउ पे क्लिक कर लेना है और पेमेंट कर देना है। और पेमेंट कर देने के बाद जो है आप हमें इस नंबर पे व्हाट्सअप कीजिएगा double eight zero nine eight zero double two double eight. उसके बाद जो आपको एक ग्रुप में भी ऐड कर दिया जाएगा। या फिर अगर आपको यहाँ से पेमेंट नहीं करना है, हमारे गूगल पे या फ़ोनपे के थ्रू पेमेंट करना है तो उसकी भी सुविधा है। आप लोग जो है डायरेक्ट हमें डायरेक्ट हमें पेमेंट करके कोर्स में एनरोल ले सकते हैं। तो इसके लिए भी जो है आपको इसी नंबर पे यानी कांटेक्ट करना होगा, उसके बाद आपको प्रोसेस बता दिया जाएगा, ठीक है। एट एट जीरो, जी हाँ एट एट जीरो लिख लीजिए यहाँ पे, nine eight zero double two double eight, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको हर एक जानकारी क्लियर हो गई होगी। तो चलिए, यदि वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।